नमस्कार, स्वागत है आप सबका फिर एक बार उभुखताओं के हिट से जुड़े कारिकरम उभुखता मज़बर और जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ, सरकार ने कई सारे प्रावधान बनाये हैं उभुखताओं के हिट से जुड़े बस बात है इन्हें समझने की जानने की और इनका लाब उठाने की और आज हम बात करेंगे उब्भुकता संडरक्षिन कानून के बारे में और इस विश्य में जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर योगेश गुपता जी जो की अधिवक्ता है उच्चे नेलाय में सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे कारिक्रम में सर मैं आपसे जाना चाहूंगी कि उब्भुकता संडरक्षिन कानून क्या है और आज का उब्भुकता कहा किस हद तक सुरक्षित है देखे नेया जी उब्भुकता आज की तारिक में पूरी तरह से सुरक्षित है उब्भुकता संडरक्षन अधिनियम 1986 बना उब्भुकता संडरक्षन नियम 1987 बने अधिनियम में पूरे प्रावदान है जिससे की उब्भुकता को पूरी तरह से फायदा मिले अब आप देखिए उबोक्ता अधिनियम के तहत जिला इस्तर पर जिला फोरम बने हुए जिला मंच जिला मंच राज इस्तर पर राज मंच बना हुआ है इस्टेट फोरम और राष्टिय इस्तर पर राष्टिय नैशनल फोरम बना हुआ है जहां की मुकद में फाइल किये जा सकते हैं अब किसी भी उभोकता को उधाना के तोर पर नहीं जी किसी व्यक्तिने किसी दुकान से सामान खरीद रहा है अब उस सामान में कोई तुटी रह गई मैनिफेक्शन में डिफेक्ट आ गया या वो वरकिंग अच्छी तरह से नहीं कर रहा है या उसकी क्वालिटी कुछ बताईए मानक कुछ बताया है और वो निकला कुछ और तो इन सबकी शिकायत वो संबतित उभोकता मंचे में कर सकता है और उभोकता में शिकायत करने पर कि उसे किस तरह से किस प्रकिरिया में चलना है और कहां जाना है इसकी अगर जानकर यूब भोकता को है तो पूरी तरह से सुरक्षेता है जी सर मैं और जाना चाहूंगे आपसे कि कमर्शियल परपस से जो हम सामान खरीदते हैं तो उसे खरीदने के बाद हम किस हद तक नहीं आएगा जी कमर्शियल अगर उससे कोई खरीदा है ऐसी बात तो वो कमर्शियल में किसी पी तरह से कवर नहीं करता क्योंकि यह चीज़ कमर्शियल नहीं तो फिर का है कमर्शियल के हिसाब से तो इतने मुकदमे हो जाएंगे कि असली जो कंजूमर है उसको मुकदमा दायर करने की अवधी सामने तरह क्या होती है देखिए किसी वेक्ति ने नहीं जी कहीं कोई सामान खरीदा या उसको परेशानी हुई उस परेशानी होने के बाद उसको पता लगा उसके परेशानी होने के बाद दो साल के अवधी के अंदर उसको मुकदमा जो मु मंच के पेष कर सकता है और मंच में जह वो शीकायद पेष करेगा तो विपक्षी पार्टी को नोटिस जारी होते हैं नोटिस जारी होके उसको बुलाय जाता है निया जी बुलाने के बाद इस सब्सक्राम करने के बाद जो भी साक्ष a documentary होती है उसके बंदर ने किया जाता है तर आप कोई इस तरह का मुकदमा हमारे viewers को बताना चाहेंगे हैं आज देखिए आप बहुत सारे ऐसे मुकदमे है के लोगों ने कोई TV खरीदा ती वी डिफेक्टिव निकल गया जी उसमें उसको कंजुबर फर्म ने फर्स्ट ने उसमें साथ जार रुपय का जुर्माना लगाया उसके कंपंशेशन दिया उसको असी रुपय के एवजिमें उसको साथ जार रुपय का मांचिक्षदी पूर्थी वगरे मिली क्योंकि जब जबरन आप यह देखिए माली यह टाइम लिमिट है ताइम लिमिट में कोई गैस की चैक होना ठीक है उसका पेमिट लेना भी ठीक है लेकिन आप टाइम लिमिट से पहले आकर और चुक्ता असी रुपय ले रहे हैं जबरन ले रहें नहीं तो सप्लाइज रोक रहे हैं तो यह सेवा डेस की श्रिनी में आता है ऐसे मामलें और बहुत सारे मामले हैं, अभी एक मामला था, जिसमें एक मिश्टर बहवरलाल जी थे, उनको जो अभी शायद यहीं सर्विस में हैं, उनकी डाक स्पीट पोर्टे टाइम पे नहीं पहुचाई, उनका परिशा रह गई, बाद में तो नोकरी में दूसरी में आ गए, लेकिन उनके में कमपेशेशन, उनको 55,000 रुपे कमपेशेशन, बड़ा उबोकताओं के लिए फाइदे कानून है, और उबोकता बड़े आराम से इस कानून को प्रकेरिया को काम में ले सकते हैं, और फाइदा उटा सकते हैं, बहुत बड़ी है चीज बिताई, सिर आपने सिर एक और चीज में जानना चाहूंगे कि जो उबोकता है, वो किस अमाउन तक का चतिपूर्ती का दावा कर सकता है? देखिए शतिपूर्ती का दावा तो कुछ भी कह जा सकता है, वो तो उनके ओपर इच्छा है, पांच रुपे की पेस्ट से लेकर के तो कोई बियो लेकिन जैस तो आप इस बारे में कुछ बतायाना चाहेंगे तो आप इस बारे में कुछ तो उब्होगता को हुने है चाहिए, उनके मन में एक दिमाग में यह बहुत जादा खर्चा लगता है, ऐसा नहीं है, लेकिन चुलक तो है, बहुत नॉमिनल सा चुलक रखा गया है, उस चुलक में यह है, कि जैसे मैं थोड़ा साब को बता दूँ के जिला फोरम है, तो जिल से उपर का जो मामला होगा वो नेशनल फोरॉम में डायरेक्ट जाएगा डायरेक्ट अगर इस लिमिटेशन में इसके लिए एक फीज तैकी हुई है कि अगर एक लाग रुपे तक का मामला है तो उसमें सो रुपे पात लाग रुपे तक का मामला है तो उसमें दो सो रुपे और अगर दसलाख रुपे का मामला है तो उसमें चाट सुरुपे है और बीसलाख रुपे तक का मामला है तो केवल पांसुरुपे सार ये तो फिर कुछ भी अवाम नहीं है और इसके ओपर इससे कम वाले हैं इससे कम मतलब एक लाग उपर तक क्या है लेकिन हाँ एक बार बता दू निया जी इसमें मैं बहुत इसपस अंतोदे योजना के जो लोग हैं अंतोदे योजना है गर्णन की अंतोदे योजना या गरीबी रेखा से नीचे के लोग हैं उन्हों भोक्ताओं को मैं बताना चाहूंगा जो गरीबी रेखा से नीचे लोग हैं और जो अंतोदे योजना के आते हैं उनको एक लाग रुपे तक के मामले में किसी तरह का एक रुपे का कोई शुल्क नहीं है बिल्कुल फ्री है किसी तरह का कोई वो नहीं बिल्कुल यह बहुत ही बढ़िया चीज बताई से आपने सर मैं आप से यह भी जाना चाहूंगी कि आर्थिक शेत्राधिकार यह क्य को सुनवाई का 20 लाक रुपत का कोई मैतार होगा मामला होगा तो वो जिर्म जाएगग का मामला और एक करोड तक और और एक करोड तक है ईक करोड तक का वो उस स्टेट के जो इस्टेट अ फ्रॉम है उश्ते फोर में जाए गा बिल्कुल और से उपर का जो मैटर है वो नैसनल फोरम में जाएगा है राश्टी आयोग में जाएग यह जब ही बहुत ही जानकारी थी कि हमारी व्हकारी होता एक जानकारी कितना हमारा अमाउंट और हम कहां जाए और किस तर से बात करें बिलकुद सर्व मैं और जाना चाहूंगे कि कई बार हमने ये भी देखा है कि फैसला आता है निर्णाय आता है लेकिन उसके विरिद्ध अपील भी की जा सकती है उससे क्योंकि कई बार सैटिस्फारी भी आपन नहीं हुआ या उसको कम शती पूर्टी मिली जी वो सैटिस्फारीड नहीं है या दूसरी अपोजिर पार्टी भी नहीं है दोनों पार्टी वे लागू होता है तो निर्णे के तीस दिन के अंदर अंदर अगर जिला फोरम में ने कोई फैसला किया है तो वो राजायोग मे जाएगा जी वो फैसला कहा जाएगा राजायोग में बिलकुल बिलकुल राजायोग ने जो कोई फैसला किया है उसकी अगर अपील करनी है तो वो राजायोग की अपील राश्टियायोग में जाएगी जी जैसे कि हम नॉर्मल हमारा केस करते है तो हाई कोट सुप्रिम है ने तो लेकिन इस में फोरूर में थोड़ा सा अलग है कि डिष्टिक फोरूम से सीधा इस्टेट फोरूम में अपील और और कई वार ये भी देखने में आता है कि कोई निरनय हो गया है उसको अमाउंट आपको देना लागू हो जाता है लेकिन वो कई वेक्ति ऐसे होते जो नहीं देते हैं, मुकर जाते हैं, तो उनके लिए क्या प्रावधान बनाएंगे हैं? देखे लिए इसके लिए एक्ट में प्रावधान बना हुआ है कि देखे होता क्या है निया जी एक थोड़ा समय तो लगता है, कोई भी मंच में शिकायद गई है, नोटी जारी होते हैं, मैंने पहले भी का, नोटी जारी होने के बाद उस पारटी को उपस्तित होना पड़ता है, पक्षकाज़ उपस्तित हो जाता है, फिर उसका जवाब लिया जाता है, क्योंकि एक नेचर जस्टिस है, और नियम भी है, कि उसका जवाब तो पुछा जाए भई, आप क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ कोई जैसे मैनिफेक्शन डिफेक्ट है, तो अब दुकान पे लिए, और कोई काम पे लिए, कोई भी चीज लिए, तो यह इस परविव में आ रहा है, तो उससे जवाब लेने के बाद, जो भी रिटन डॉकुमेंट्स, एफिडेविट वगरे शपत्पत्र लेके, इसका डिसीजन किया जाता है, जी, डिसीजन करने के बाद, या तो कई पार्टीज तो ऐसी होती है, कि डिसीजन निर्ने जैसे ही हो जाता है, वो निर्ने के अनुसार उसकी कंप्लाइंस करने के लिए, उसको पेमेंट कर देती है, भुकतान कर देती है, जो भी कोट का आदेश है, जो भी मंच का आदेश है, उसकी कंप्लाइंस कर देते हैं, लेकिन कही बार ऐसा होता है कि या तो एक पक्षिय केस हो गया एक पक्षिय का मतलब कि दूसरी पार्टी सर्विस होने के बाद भी मंच के सामने उपस्थित नहीं हुई तो एक्स पार्टी हो गया उसका अब X party में उसका निर्णे हुआ तो निर्णे की कोपी भेज दी उसने ध्यान नहीं दिया या निर्णे में उप्रेजेंटी भी हो रहा है और प्रेजेंट रोने के साथ वो उस निर्णे के ओपर ज्यादा ध्यान नहीं दे रहा तो दो तरह तरीके हैं इसमें एक तो उसकी property उसकी संपत्ति है जे जो भी उसकी जो जिसके खिलाफ ओडर हुआ है Unsके संपत्ति को kud का मतलबอा आप जनरल बात्चा में समझे उस संपत्ति को अटेच कर लिया जाता है संपत्ति को अपने कबजे में ल coupon है उसके बाद उसकी सैल करके उसका करके जो राशी शतिपूर्ती की या जो भी राशी है वो परिवादी दिलवाई जाती है जितनी भी राशी बनती है अम्माली जादा हुआ तो तो वो उसको वापस लोटा देंगे पैसे खर्चे वगरे काट के और बाकि उस परिवादी को लोटा देंगे अब कही बार एक ब जेल या तो एसी वैक्ति को तीन साल तक के लिए जेल भेजा जा सकता है तीन साल तक का कारवासे की सजा का प्रावधान है और इसमें मिनिमम सजा मिनिमम एक महीने तो देनी ही होगी अच्छा एक महीना तो मेंडिटरी है यह नहीं कि एक दिन की सजा से काम तलिए ना एक महीना मेंडिटरी के उसको एक महीने की सजा तो देनी पड़ेगी और इसके स या जेल भेज दें या दोनों कर दें ये बहुत शब्द है दोनों शब्द एक्ट में लिखा हुआ है ये तो बहुत ही मतलब नहीं उब्भोकताओं को देखिए पूरी तरह से जिलीफ है अगर उब्भोकता चाहिए हम लोग क्या है एक्च्वल बात बताओं एक चीज है बिल्क पर ध्यान नी देते एक बड़ा मैं आपके सामने बात रख रहा हूं हलाकि एक तो कोई भी चीज खरीदें जी उसका कहीं किसी भी तरह के टैक्स या किसी के भी लालच में किसी भी कोई दुकानदार आप हो कहता है कि देखो मैं टैक्स बचा दूंगा बोले नही तो आप बिल लीजिए बिलने के अपने पास रखिए फिर उस आप किसी भी आसपास दिखाने के बजा सीधा कंपनी के उसको दिखा सकते हैं कंप्लेंट करिए और कंप्लेंट के बावजूद भी आपके अगर बात नहीं मानी जाती है तो कंजिमर फोरम है आपके सामने पूरव बाते बताई हैं आज हमारे वीवर्स को सेर और मैं बस एक और सवाल पूछना चाहूंगी कि सेर जिसे हम अपने सारी बाते समझ ली सारी बाते सारे दर्शकों से नजा कर ली हमने लेकिन अगर दर्शकों को कंजिमर आक्ट के बारे में जानकारी चाहिए तो क्या कोई वेब साइट या कोई टोल फ्री नंबर जहां से मतलब हमारे कंजूमर फोरम के हैं वो कंजूरम उसके बने हो हैं लेकिन जानकारी लेने के लिए देखिए एक बात है कि आज कल तो वैसे जितना भी है कई साधने जिन से पता लग जाता है बाकी कोट जिले में जो इस् नहीं है लेकिन जानका लेने का अगर आप एक तो वैसे तो सेट परफोर्मे में आप पेश कर सकते हैं अगर सिंपल भी लिखके देंगे तो भी उस पर कारवाई होगी आप मंच के सामने जाहिए बस इतना पता होना चाहिए आपको कितने रुपे कि कंप्लेंट कहा करनी है नहीं होगी या फिर वो कोई दोलाग रुपे के मामले को लेके इस्टेट फरॉम में तो सुनों वह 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 इतना सब है वह इसटा बैटता है अपको कोई भी कंजूमर जाएगा उससे बताएंगे और उससे निश्चित रूप से सला देंगे इची तरह से और बता देंगे कि बैइ आप इस तरह से यहां पर पेश करिए या कुछ बाते और मैं बताना चाहूँगा क्योंकि उववगता संडाक्षन जो मामले हैं जी अब आप यह देखेंगे कि छोटी छोटी बातों पे भी उववगता संद्रक्शन मामले बनते हैं और उस पर उबोगता का अधिकार है जी आप देखे एक कोई कंपनी है जी अगर माली जी आपने कही जगे देखा होगा कि चार सो निन्यानमे रुपे आपने कार्ड स्वेप कराया या आपने पेमेंट दिया पांसो रुपे एक रुपे आपको नहीं दिया माली जी बिल में आपको 499 का दे दिया बहुत महत्पूर्ण बात में आपको बता रहा हूँ बहुत बहुत दबरी चीज है यहां आपके पास एविडेंस नी एक रुपया नहीं दिया या तो आप उसे लिख वा लें के 500 रुपय गोल अलगवा कि उसमें साइन करवा लें तो निश्चीत रूप से तैह है कि उसमें परविव में आ जाएंगे और कार्ड से कर दिया तो बुक्ता के मेटर बन गया आप उससे कहिए आप मेरा एक रुपया तो वापस करिए अभी बिल्कुल अलगि इत्ति छोटी बात हो कोई जान नहीं देता लेकिन एक बात देखिए अगर वो एक एक रुपया रख रहा है एक बात पोचिए उसने कितने लोगों से एक एक रुपया रख किपना रुपया बचा लिया उसने तो तो इसके साथ तो हितों के साथ उसमें हलकी सी इसमेंल आ रही है बिल्कुल अब इसका दो कारण है फर्स्ट कारण तो ये है कि सही मात्रा में उसको स्टेर की टैम्ब्रेचर में लगे कर दिया क्यों कराब हो गया वह से पोड़क्ट आफे हैं उन प्रोड़क्स के अंदर लिखाता है किसाब आप जो है इस इस तरह से जो है इसको आप इस डेट तक यूज़ करेंगा और इतने डिग्री सेंटिगेट तक इसको आप उसको कैई Amazing उसको safe इसने रखना चाहिए safe temperature आप यह देखिए एक बार मेरे साथ खुद के दाथ ईक जतराशी एक medical का बिल आया, कोई कंपनी से मंगाया, बिल का बैच नमर अलग और वो अलग क्या नाम है, दवाई अलग, उन्हों चेंज करके दी तुरंट, फोन करते हैं, उन्हों तुरंट चेंज करके दी उसको, किसा हमसे गलती हो गई, अब ये गलती कभी कंजूमर के ओपर बहुत भरी तो इससे बचने के लिए ये है कि दुकांदार भी ध्यान रखें इस बात का, मैं तो उभोकताओं के साथ साथ दुकांदारों के भी सीख देऊंगा, और बताना चाहूंगा इस माधियम से, कि आप अपने उभोकताओं का ध्यान रखें, आप उभोकताओं के हितों का ध्य जी आपके लिए आपके जीवन की सुविधाय उफलब्द कराते हैं क्योंकि उबोकता से आपका जीवन जुड़ा हुआ है डायरेक्ट एंडर है तो आप उनकी सुविधाय का ध्यान क्यों नहीं रखते हैं आपके जिम्मिदारी बनती है कि आप उस माल को इस धंक से रखें क ड़ी वह खराब नहीं हो जी सेकंड सिंग मैं आपको आपको बथाँगा कुई भी कपड़ा परचेच कि आपने जी कपड़ा परचेच कि आपने कपड़ा आपने पैक लिया, काई लोगों की बड़ी सामने नहाजी आदत होती है, कि कपड़ा लिया और कपड़ा लेने के बाद उसको देख लिया, कलर बड़ अच्छा लगा, आप लेके उसको रख लिया उन्होंने, और रख के उसको वो कही दिन तो खोलेंगे नहीं, कही तो तुर यूमर फोरम में आएगा, क्यों? ये कोई, देखे, ये आपका अधिकार है, और लिमिटेशन दो साल का इसी लिए क्या है, जी, कि आप दो साल में कभी भी अपना कम्प्लेंट फाइल कर सकते हैं, कि आपको जब प्रोब्लम किये उसने, तो कम्प्लेंट फाइल कर से, इसी उसकी डेट बदल के और सप्लाई कर देते हैं, सेर इस तरह के मामले में ये आते हैं, ये प्राटिकल बात बता रहूँ आपको, आप ये देखे, उस पर पर्ची चिपका के और डेट बदल देते हैं, जी, आप अगर जागरू कंजूमर हैं, तो मेरी आपको इस अला है, कि आप कोई भी माल खरीदें, सबसे बेल तो डेट देखके खरीदें किछी दुकान दारप को आप पैसा दे रहे हैं आपको घबरानी कोई जुरुत नहीं है आपके साथ पूरी तरह से जिला मंच बगर है और कानून साथ में है आपके साथ कानून है, आपको कहीं कोई डर नहीं है तो आप देखें डेट, अगर डेट महीने पांस दिन भी निकले आप उसको काया में को दूसरा सामान दीजिए दूसरी बात उसके कोई पर्ची दूसरी लगी हुई है तो आपका अधिकार है उस पर्ची को अठाके देखें और पर्ची को अठाके देखें, अगर उसमें डेट गलत है तो आप तुरन तो उसको देदें कि साब मैं इस अमान नहीं लूँगा और गलते साब ले आएं, तो आप उसको रिटन कर जें बिल्कुल बहुत जडरूरी चीज है, यह बहुत ज़ादा ज़रूरी चीज है क्योंकि इस तरह के मामले काफी देखने में आते हैं हम लोग कईयों बार हम जाते हैं, हमारा सामान बदलने लेकिं दुकान वाला साफ क्लियर में ला पर देता है तो बिल्कुल, अगर ऐसी बात है, तो आप खुद भी लोटिज दे सकते हैं, लीगल नोटिज भी दे सकते हैं, उसको लोटिज दीजिए, कि भाईया इस तरह से मामला है, आप इस तरह से करें, आप कोई सब खेड़ साप कुन कमपेशेशन रोड देना पड़ेगा, अच्छ करते हैं, कि सामान बदली नहीं करेंगे, तो ये कहां तक वाजब है? देखिए, बहुत अच्छा प्रशन, ये भी आपने पूछा, अगर उन्होंने कोई नियम बना दिया, तो नियम के एक दिन बाद नहीं बदला जा सके हैं, कोई मेंडिटे नियम नहीं है, कि ये उनका क परसनल नियम ए, कानून नहीं कहोंगा, उसका परसनल नियम है, अगर ऐसा कोई नियम कोई बनाता है, एक वे जो कोई नियम पनाता है, उसने साथ दिन बाद उसको खोला, और साथ दिन वे डिफेक्टे अंदर उसमें कोई गलस चीज निकल गई, तो ओन confirmed kur आधिकार को जा क कि आप देखे किसी भी तरह का कोई बोगता संदाय करें । तो वो भुकता जैसे अगर मैं ए वेक्ती गया और गिफ्ट में किसी ने कोई चीज दे दी उसको लेकिन अगर पैसा लेके कोई गिफ्ट दिये साथ में तो वो भुकता कानून में आएगी पैसा लखी कोई गिफ्ट दिया तो अगर पैसा दिया आए ट्रांजिक्शन हुआ ह तो फिर वह भूगता कानून के अंदर की जाएगे. आएगे. सर ये तो बहुत सारी नहीं नहीं बाते हैं. देखे जनर्नल आज उभूगता को जागरू करने के लिए ये जरूरी है और इन बातों से उभूगता में एक अंदर ताकत भी मिलती है और जो उभूगता ये सोच रहे हैं कि आज भी देखे जो प्रोग्राम देख रहे होंगे उन में से भूगता ये सोचेंगे आज इस बात के लिए तयार होंगे कि मेरा ये अधिकार है और इस अधिकार के लिए मैं लड़ूँगा और आगे बढ़ूँगा. बिलकुल और मैं हम सभी इस प्रोग्राम के तरफ से आशा करते हैं हमारे दर्शिकों से कि आज का जो हमारा कारेकरम रहा है वो काफी एनर्जेटिक तो था ही था साथ ही साथ बहुत नॉलेजिबल रहा है फिर एक बार मैं सर आपका बहुत बहुत दन्यावाद करना चाहू है और जैसे मैं हमेशा कहते हूँ जागरूख आपको होना है आपको समझना है हमने मंच दिया है और इसी आशा के साथ कि आप जागरूख होंगे मैं नहा आपसे विदा लेते हूँ नमस्कार